Hello traders, welcome to trend stocks. और देखिए यहाँ पर हम लोग आज बात करने जा रहे हैं एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो TATA GROUP की एक बहुत ही शानदार कंपनी है और कंपनी का नाम है the Indian hotels company limited, जिसके सेवन स्टार होटल्स हैं all over the India and overseas भी, जिसके अंदर एक बहुत शानदार रिकवरी देखने को मिली थी नवंबर के अंदर, जब वैक्सीनेशन की पुख्ता न्यूज आई थी कि अब से वैक्सीनेशन शुरू हो जाएँगी ग्लोबली और यहाँ पर हॉस्पिटैलिटी जो इंडस्ट्री है उसके अंदर एक बहुत अच्छा बूस्ट आने के चांसेस आने वाले क्वार्टर्स के अंदर एक्सपर्ट्स देख रहे थे और वही सारी चीज अब शेड ऑफ होती जा रही है। पिछले आठ दिन से लगातार ये स्टॉक लगातार गिरावट दिखा रहा है, काफी नीचे के लेवल्स इसके आ चुके हैं। और देखिए अब एक स्ट्रॉन्ग लॉन्ग टर्म की जो, अ, डेली चार्ट्स पर इसका एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन होती है उसको ये ब्रेक करके नीचे की तरफ आना चाह रहा है। तो आपको सावधान होना चाहिए। अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए इस स्टॉक के अंदर कोई भी, अ, मूव बनाई थी तो वहाँ से आपको एग्जिट लेना चाहिए। अभी मैं आपको चार्ट्स के ऊपर दिखाऊँगा। और अगर आपका लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है तब मैं आपको यही सजेशन दूँगा कि देखिए इस स्टॉक के अंदर आप बने रह सकते हैं। सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी होंगी किस तरीके से कोरोना के केसेस अब इंडिया के अंदर एक वैसा पीक पकड़ता दिखाई दे रहे हैं जो कहीं हमने मई और जून के अंदर देखा था। डेली लगातार जिस तरीके से मौसम के अंदर बदलाव हो रहा है, कहां तो हम लोग ये सोच रहे थे कि अब यहां से वैक्सीनेशन का असर चालू होगा और केसेस बहुत ज्यादा नीचे आ सकते हैं, लेकिन उसके उल्टा ही हुआ है। यू टर्न लेके कोरोना वायरस वापस से फुल फॉर्म के अंदर, फुल स्विंग के अंदर स्प्रेड होना चालू हो गया है। और इसी के चलते देखिए तमाम सरकारें यानी कि स्टेट गवर्नमेंट सोच रही हैं अपने अपने उन शहरों के अंदर लॉकडाउन लगाने का जहां पर सबसे ज्यादा केसेस पर डे के रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। एग्जैक्टली ऐसा ही एग्जाम्पल हमने अभी महाराष्ट्र के अंदर देखा जो इस वक्त सबसे ज्यादा केसेस रिकॉर्ड कर रहे हैं पर डे के। और देखिए TAJ HOTELS की जो बड़ी यूनिट्स हैं जहां से बड़ी कमाई होती है वो मुंबई रीजन के अंदर ही आती है, इसीलिए यहां पर इतना जबरदस्त नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिल रहा है कि इस होटल के स्टॉक प्राइस पर लगातार पिछले आठ दिन से गिरावट का दौर जारी है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी अगर आप देखेंगे किस तरीके से यहाँ पर, अ, दो परसेंट की गिरावट के साथ में एक सौ चौदह रुपए पर यह स्टॉक बंद हुआ। और हाल ही में मतलब दिसंबर के अंदर तीन महीने पहले ही इसने एक सौ चालीस रुपए तक के लेवल्स को टच किया था, अपने 52 वीक हाई को लगाया था जब वैक्सीनेशन की खबरें आई थी और वैक्सीनेशन किस तारीख से शुरू हो जाएगा उसका भी अनाउंसमेंट ऑलमोस्ट कर दिया गया था।
बासठ रुपए का 52 वीक लो है इसका 18 मई 2020 का, और ये उस इंडस्ट्री से बिलोंग करता है जो सबसे ज्यादा निगेटिवली इंपैक्ट थी कोरोना वायरस की वजह से, क्योंकि देखिए इनकी जो बिजनेस है वो उसी के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना ज्यादा मूवमेंट लोगों का है ग्लोबली भी and in fact inter state levels पर भी। और वो पूरी तरीके से जब बंद हो गया तो यहाँ पर कंपनी को काफी ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा था। सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस अगर आप देखेंगे तो 18 लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर क्वांटिटी ट्रेड हुई थी। इसके अलावा लगभग 10 लाख शेयरों के अंदर डिलीवरी उठाई गई थी। अप्रोक्सीमेटली 53% यहाँ पर परसेंटेज ऑफ डिलीवरी आती हुई आपको देखने को मिल जाएगी। आपने देखिए इस स्टॉक के अंदर ये भी चीज देखी होगी कि बीच में कई बार न्यूज आई थी फंड रेज करने की, तो फंड रेज करने का प्लान भी यहाँ पर बिल्कुल चौपट हो सकता है अगर ये कोरोना वायरस को यहाँ पर नहीं वापस से कंट्रोल किया गया तो, क्योंकि अभी जो सिचुएशन है वो बिल्कुल अनकंट्रोलेबल दिखाई देती हुई नजर आ रही है हिंदुस्तान के अंदर। अगर आपको मैं देखिए इसके डेली चार्ट दिखाऊं तो यहाँ पर आपको क्लियर कट इंडिकेशन मिल जाएगा कि ये स्टॉक बहुत जबरदस्त तरीके से अपने उस हाई से लगभग 130 रुपए का वहां से लगातार ये गिरता आ रहा है और इसने 114 रुपए के ऊपर क्लोजिंग दी है अभी लास्ट ट्रेडिंग सेशंस के अंदर। थोड़ा सा और मैं इसको आपको डिस्क्राइब करना चाहूंगा। देखिए medium term, long term and short term के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस मैंने यहाँ लगाए हैं, 50 डेज, 100 डेज एंड 200 डेज, और ये अपने 200 दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को ब्रेक करके नीचे जाने के लिए बिल्कुल तैयार हो गया है, जो पिछले 4 महीने में अभी तक नहीं हुआ था। आप देखेंगे कि नाइन्थ नवंबर के बाद में इतना शूटअप ये स्टॉक हुआ था टेंथ दिसंबर, टेंथ नवंबर को, और इसने इतनी बड़ी गैप अप ओपनिंग दी थी कि हंड्रेड रुपीज की क्लोजिंग से सीधे सीधे ये स्टॉक 108 रुपए के ऊपर इसने क्लोजिंग दी थी अगले ही दिन, और बहुत ही शानदार इसके अंदर वॉल्यूम्स भी रहे थे। तब पूरा अनुमान यही लगाया जा रहा था कि अब कोरोना का इंपैक्ट यहां से कम होता हुआ देखने को मिलेगा। और देखिए इस स्टॉक ने भी कॉरेस्पॉन्डिंगली बहुत अच्छे मूव्स बनाए और ये स्टॉक 140 रुपए के 52 वीक हाई पर पहुंच गया था दिसंबर के अंदर। उसके बाद हल्की सी गिरावट और फिर कंसोलिडेट हुआ, लेकिन अब देखिए ये स्टॉक वापस से नीचे चलना शुरू हो गया है, क्योंकि पिछले 2 महीने में 2 से 3 बार ऐसी न्यूज आई है कि कोरोना केसेस बढ़ सकते हैं और अब एग्जैक्टली ये केसेस वाकई में बढ़ते जा रहे हैं। तो ये सबसे ज्यादा डरावनी सिचुएशन है इस इंडस्ट्री के लिए और खासकर इस स्टॉक के लिए, क्योंकि इसके जो लेवल्स हैं वो काफी ऊपर के सुझाए जा रहे थे अभी कुछ दिन पहले तक, लेकिन वो पहले कंसोलिडेट हुए और अब ये स्टॉक नीचे की तरफ बिल्कुल खिसकता जा रहा है। अगर आप इसको देखेंगे आरएसआई के हिसाब से तो देखिए आरएसआई बिल्कुल अपने ओवरसोल्ड जोन को छूने की पूरी पूरी कोशिश करेगा आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशंस में। और इस वक्त भी अगर आप देखें 34 पॉइंट्स के ऊपर गिर के आ चुका है, मोमेंटम बिल्कुल लूज कर चुका है ये स्टॉक और यहाँ पर और भी फर्दर इसके अंदर गिरावट देखने को मिल सकती है। अगर आप देखिए ये चीज समझते हैं कि 200 दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंस रखता है किसी भी स्टॉक प्राइस के मूवमेंट में। और ये देखिए अगर आप ब्रेक करता है तब आपको यहाँ पर एक 5 रुपए के लेवल्स भी आते हुए देखने को मिल सकते हैं आने वाले कुछ दिनों के अंदर। तो एक न्यूज आना बहुत जरूरी है, कोरोना वायरस को कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। अगर वो कंट्रोल नहीं हुआ तो ऐसी इंडस्ट्रीज के जो स्टॉक्स हैं वो बहुत तेजी से गिरना चालू कर देंगे। ये तो फिर भी देखिए TATA का स्टॉक है, बहुत ज्यादा स्टेबिलिटी है और इनका जो स्ट्रक्चर है वो फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, लेकिन इसके अलावा जो वीकर फंडामेंटल्स के स्टॉक है वहां पर आपको बहुत ज्यादा गिरावट देखने को मिल सकती है। तो इस स्टॉक के अंदर देखिए फर्दर यहाँ पर नहीं पोजीशंस बनानी है, कोई भी नई पोजीशन नहीं बनानी है जब तक इसका आरएसआई रिवर्स ना ले ले अपने ओवर, अ, सोल्ड जोन से, तब तक हमें नहीं इसके अंदर कोई भी पोजीशंस बनानी है। और फिलहाल ये चेक करना है कि क्या यहाँ पर लकीली अगर ये ऊपर की तरफ रिवर्स करता है तब तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज अगर ये ब्रेक हुआ वापस से, अ, 200 दिन का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, तब यहाँ पर देखिए 105 रुपए तक के भी लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं नियर टर्म्स के अंदर। तो ये देखिए ओनली एक इंफॉर्मेटिव वीडियो था जिसके अंदर टेक्निकल्स बड़े वीक दिखाई दे रहे हैं the Indian hotel company limited के। थोड़ा सा आपको दिमाग में इसको रखना चाहिए, अगर कोई भी पोजीशंस आपने बना रखी है तो या तो एग्जिट करें या फिर लॉन्गर टर्म का व्यू रखें, क्योंकि देखिए जब भी कोरोना वायरस के केसेस कम होंगे, जब भी सिचुएशन कंट्रोल में आएगी वापस से, तभी ये स्टॉक ऊपर की तरफ चलना चालू करेगा। तो इस वीडियो में देखिए फिलहाल इतना ही, और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अभी तक आपने Trend Line Stocks को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें, बराबर में दिया बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस डेली आपके लिए लेके आता रहता हूं इस चैनल के ऊपर। मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।